मोहल्ले में जब bhelpuri wala आता था तो उसके पास भेलपुरी खाने वालों की भीड़ लग जाती थी। संजीत बहुत अच्छी भेलपुरी बनाकर बेचता था। जो भी एक बार खा लेता, उसका बार बार खाने का मन करता। यूँ तो सब भेलपुरी खाते थे, लेकिन कहीं खिड़की में से दो आँखें झांकती हुई संजीत का इंतज़ार करती रहती थी। उन सुंदर आँखों वाली लड़की का नाम मानसी था। मानसी ने धीरे से खिड़की में आवाज़ लगाकर कहा, सुनो, मुझे भी भेलपुरी दे दो, चुपके से देना, माँ खाने नहीं देती।
अच्छा, अगर ऐसी बात है तो मैं तुम्हें रोज इसी समय खिड़की से भेलपुरी दे जाया करूँगा।
और उस दिन के बाद संजीत उसे रोज खिड़की से भेलपुरी देकर जाने लगा। एक दिन मानसी की माँ सरोज ने संजीत को खिड़की से भेलपुरी देते हुए देख लिया। मानसी, आज फिर ये ठेले की भेलपुरी ले ली। तुमसे कितनी बार कहा है कि ये घटिया चीज़ मत खाया करो, लेकिन तुम्हें न जाने इसके आने का पता कैसे चल जाता है। माँ, मुझे भेलपुरी बहुत पसंद है। पता नहीं तुम्हें भेलपुरी पसंद है या bhelpuri wala. मानसी, ऐसी ठेले की चीज़ें गरीब लोग खाते हैं। चलो, मैं तुम्हारे लिए मैगी बना देती हूँ। सरोज ने उसके हाथ से भेलपुरी छीनकर खिड़की से बाहर फेंक दी और उसके लिए मैगी बनाने चली गई। लेकिन मानसी को संजीत और उसकी भेलपुरी के अलावा कुछ भी अच्छा नहीं लगता था। शायद वह उसे प्यार करने लगी थी। मानसी एक अमीर बाप की बेटी थी। उसे महँगी चीज़ें तो सब मिल जाती थी, लेकिन वह संजीत के ठेले की पाँच रुपए की भेलपुरी खाने के लिए तरस जाती थी। एक दिन संजीत ने उसे खिड़की से झांकते हुए देखा तो पूछा,
क्या आज माँ घर पर नहीं है? भेलपुरी तू खाओगी?
मेरा मन तो करता है कि मैं सारी ज़िंदगी तुम्हारे साथ रहकर भेलपुरी खाऊं, मगर मेरी अमीरी ऐसा कभी नहीं होने देगी।
इतनी दूर की मत सोचा करो मानसी, तुम इतने अमीर लोग और मैं गरीब bhelpuri wala.
तभी मानसी की माँ ने उनकी बातें सुन ली और वह मानसी को डांटने लगी। ऐसे लड़के के साथ ज़िंदगी भर रहने के सपने देख रही हो जो दिन भर ठेला खींचता है। तुम जानती नहीं ऐसे लड़कों को। ऐसे लड़कों का काम ही अमीर लड़कियों को अपने झांसे में फंसाना होता है। आने दो तुम्हारे पिताजी को। ना तुम्हारा खिड़की से देखना बंद करा दिया तो मेरा भी नाम सरोज नहीं। हाँ। अगले दिन मानसी के पिताजी ने संजीत को धमकी दी और बोले,
ए लड़के, तेरी हरकतें बहुत बढ़ती जा रही हैं। अगर आज के बाद तू इस मोहल्ले में दिखाई दिया ना तो जान से मार दूँगा तुझे। लेकिन मेरा कसूर क्या है? मेरी बेटी को फंसाने की कोशिश कर रहा है और कसूर पूछता है। भाग यहाँ से और दोबारा कभी आसपास की कॉलोनी में दिखाई मत देना।
ये कहकर उन्होंने संजीत का ठेला पलट दिया और उसे वहाँ से भगा दिया। मानसी यह सब देखकर बहुत दुखी हुई कि एक गरीब भेलपुरी वाले का उसकी वजह से इतना अपमान और नुकसान हो गया। कई दिन बीत गए, संजीत वहाँ नहीं आया। संजीत वह शहर छोड़कर चला गया।
अब उसके पास ना घर था, ना कोई ठिकाना। वह वहाँ रहकर मानसी को तकलीफ़ नहीं पहुंचाना चाहता था। इसीलिए वह सब कुछ छोड़कर एक अजनबी शहर में चला गया और सोचने लगा।
और कुछ काम तो मुझे आता नहीं। लगता है फिर से bhelpuri बेचना शुरू करना पड़ेगा। लेकिन अभी मेरे पास ना तो पैसे हैं और ना ही सामान। क्यों ना पैसे जुटाने के लिए कुछ दिन मेहनत मजदूरी कर लूँ?
संजीत ने दस दिन मजदूरी करी और उन पैसों से फिर से अपना bhelpuri का काम शुरू कर दिया।
Bhelpuri खाओ, bhelpuri. सारे स्वाद की ख्वाहिश होगी पूरी। जब खाओगे हमारे यहाँ की bhelpuri. Bhelpuri खा लो, bhelpuri.
Bhelpuri देखकर वैसे ही सबके मुँह में पानी आ जाता है, इसीलिए उसके पास खूब ग्राहक आने लगे। अब संजीत के दिल में मानसी की यादें थीं और ठेले पर bhelpuri. अब बस यही उसकी ज़िंदगी थी। संजीत के वहाँ से चले जाने के बाद मानसी बहुत उदास हो गई। वह उसकी याद में परेशान रहने लगी, इतना कि एक दिन वह बीमार पड़ गई। उसकी स्थिति बिगड़ते देख उसके पिताजी ने उसकी शादी एक अमीर लड़के कपिल से कर दी, लेकिन उसकी किस्मत में कुछ और ही लिखा था। उसका पति धोखेबाज निकला और उसने मानसी को किसी और को दस लाख रुपए में बेच दिया और ये बात उस आदमी से करते हुए मानसी ने सुन लिया। कपिल, तुम इतने बड़े धोखेबाज निकलोगे, मैंने कभी सपने में नहीं सोचा था। अगर मेरे पिताजी को पता चल गया ना तो वो तुम्हें जेल भेज देंगे।
<laughs> अरे पता चलेगा तभी तो। मैंने तुझे पूरे दस लाख रुपए में बेचा है। अब तो वो तुम्हें यहाँ से इतनी दूर ले जाएगा कि कोई नहीं ढूंढ पाएगा। तुम्हारे बाप से कह दूँगा कि भाग गई किसी के साथ।
अगले दिन मानसी को कपिल ने दूसरे आदमी के हवाले कर दिया। मानसी खूब रोई, छटपटाई, लेकिन उसे उन लोगों ने जाने नहीं दिया। मानसी सोचने लगी, अब अब ये रोने धोने का समय नहीं है, मुझे मुझे इन लोगों के चंगुल से निकलना होगा। मानसी टॉयलेट का बहाना करके वॉशरूम गई और वहाँ से खिड़की से कूदकर भाग गई। वह अपने घर पहुँची, मगर उसके माता पिता ने भी उसे वहाँ से भगा दिया।
चली जाओ यहाँ से। अब कौन सा मुँह लेकर आई हो यहाँ? किसी को पता चला कि तुम बेच दी गई हो तो हमारी नाक कट जाएगी। लोग कहेंगे कि क्या पता माँ बाप ने ही इसे बेच दिया हो। नहीं नहीं, हमें यह धब्बा नहीं लगवाना। जाओ, चली जाओ यहाँ से।
कितनी अभागन हूँ मैं, इससे अच्छा तो मैं उस bhelpuri वाले के साथ चली जाती तो ये दिन नहीं देखना पड़ता। मैं जा रही हूँ और आज के बाद कभी मुझसे मिलने या ढूँढने की कोशिश मत करना। मानसी वहाँ से चली गई और भटकती हुई भूखी प्यासी उसी शहर में पहुँच गई जहाँ संजीत रहता था। मानसी लोगों से भीख मांग कर अपना पेट भरती रही। उसने काम भी ढूंढा, लेकिन एक जवान लड़की देखकर किसी ने उसे काम भी नहीं दिया। अब मैं क्या करूँ, मुझे तो कुछ करना भी नहीं आता। घर पर तो सब माँ कर देती थी। अरे हाँ, मुझे मैगी बनानी आती है, लेकिन मैगी का क्या करूँगी?
मैगी बनाकर बेचना शुरू कर दूँ? मगर मेरे पास पैसे कहाँ हैं? उसकी नज़र अपने हाथ की अंगूठी पर गई, जो उसे कपिल ने सगाई में पहनाई थी। जब पति ही नहीं रहा तो अंगूठी का क्या करना है? मानसी ने वह अंगूठी निकालकर एक सुनार को बेच दी और मैगी बेचने के लिए सामान खरीद लाई। मानसी अब मैगी बनाकर बेचने लगी। लोगों को मानसी की बनी मैगी बहुत पसंद आने लगी और उसकी बिक्री अच्छी होने लगी। एक दिन एक ग्राहक संजीत से बोला,
अरे भाई, अब तुम्हारी भेलपुरी में वो बात नहीं रही जो सड़क पर उस लड़की की बनी मैगी में है। क्या मैगी बनाती है भाई? बस मन करता है खाता ही जाऊँ, खाता ही जाऊँ। अच्छा ऐसी भी क्या मैगी बनाती है जो हमारी bhelpuri से भी बढ़िया है? मैं भी तो कहूँ, आजकल मेरी बिक्री क्यों कम हो रही है? मुझे जाकर देखना पड़ेगा कि आखिर वो कैसी मैगी बनाती है।
संजीत अपना ठेला लेकर मानसी के पास पहुँचा तो उसे इस तरह मैगी बेचते हुए देखकर हैरान हो गया और बोला,
मानसी, तुम और ये मैगी, तुम्हारे पिताजी के पास तो बहुत पैसा था।
संजीत, तुम अब भी bhelpuri और वो भी यहाँ?
पहले तुम बताओ।
मानसी ने उसे अपनी सारी आपबीती सुनाई और फिर संजीत ने उसे अपने वहाँ आने का कारण बताया। एक दूसरे की बात सुनकर दोनों की आँखें भर आईं। संजीत बोला,
मानसी, बहुत बुरा हुआ तुम्हारे साथ, लेकिन अब चिंता मत करो। मैं तुम्हारी आँखों में कभी आँसू नहीं आने दूँगा। मैं जीवन भर तुम्हारा साथ निभाऊँगा।
तभी एक ग्राहक आकर बोला,
अरे वाह, bhelpuri और मैगी दोनों एक साथ। अब दो जगह नहीं जाना पड़ेगा, अब दोनों चीज़ें एक ही जगह खाने को मिलेंगी। सही कह रहे हो भाई, अब जब हम मिल गए हैं तो हम लोग भेल और मैगी भी एक साथ बनाकर बेचेंगे, जिससे लोगों को नया स्वाद मिलेगा और नई रेसिपी का नाम सुनकर लोग खाने के लिए दौड़े चले आएँगे।
उन दोनों ने शादी कर ली और उसके बाद वो दोनों मिलकर मैगी bhelpuri बनाने लगे, जिससे उन्हें बहुत कामयाबी मिली। ठेला छोड़कर उन्होंने अपना एक रेस्टोरेंट बना लिया, जिसमें लोग केवल मैगी bhelpuri खाने आते थे। गरीब मैगी bhelpuri वालों की सफलता ने उन्हें ऊंचाइयों तक पहुँचा दिया।